प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में ज़्यादा इन चीज़ों को ध्यान नहीं दिया जाता। अगर आप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को टारगेट कर रहे हो, जैसे मेरे कॉलेज में इन्फी आई थी, इन्फोसिस आई थी, तो उनका क्राइटेरिया था 65 या 70 का था, जो मेरा नहीं बन रहा था, तो मैं बैठ नहीं पाया था इन्फी में क्योंकि परसेंटेज का इशू आ गया था। तो कुछ कुछ कंपनी में बहुत ही स्ट्रिक्टली मेंशन कर देते हैं कि अगर आपका टेंथ ट्वेल्थ में इतना परसेंटेज नहीं है, चाहे आप कितने भी अच्छे हो कोडिंग में, आपका अकेडमिक कितना भी अच्छा हो। अब जैसे मैं उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है जिनके 60 से कम भी है। अब यहाँ पे बीसीए और एमसीए की बहुत अच्छी परसेंटेज है, बट टेंथ और ट्वेल्थ की परसेंटेज 60 बन रही है, बट कंपनी कहती है नहीं हमें 75 चाहिए, 70 चाहिए। आपका चाहे बी सी एम सी का कितना अच्छा भी परसेंटेज क्यों ना हो, तो यहाँ पे उनका क्राइटेरिया आ गया। तो जहाँ पे क्राइटेरिया आ गया तो वहाँ पे फिर आप नहीं बैठ पाओगे। तो इसीलिए हमेशा ट्राई करो। ओके सो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो वेडनेसडे आ चुके हैं और एक और इंटरेस्टिंग वीडियो आप सभी लोगों के लिए, और आज हम बात करने वाले हैं कि क्या इलेवेंथ, टेंथ, ट्वेल्थ की परसेंटेज मैटर करती है प्लेसमेंट के लिए, या किसी भी कंपनी में आप ट्राई करना चाहते हो तो क्या ये एक बैरियर है कि अगर परसेंटेज सिक्सटी से कम है तो प्रॉब्लम होती है। तो कुछ इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं और मेरा क्या एक्सपीरियंस था मैं आपको शेयर करूंगा, क्योंकि मैं भी इसी के अंदर ही एक फंस गया था एक जगह पे, ठीक है। तो आगे मैं ना सोच रहा था कि इस पर मैं एक और चीज़ ऐड कर लेता हूँ इसी वीडियो में कि जो मैं ग्रेजुएशन कर रहा हूँ, मास्टर कर रहा हूँ, क्या वो वाली परसेंटेज भी मैटर करती है। तो इसका अलग वीडियो नहीं बनाएंगे, इसमें ही कवर कर लेते हैं, ठीक है। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और अपना इंपॉर्टेंट कमेंट जरूर करना। और अगर आप कोई और टॉपिक मेरे से चाहते हो जो मैंने टच ना किया हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में लिख देना, मैं वो फिर नेक्स्ट टाइम के लिए नोट डाउन कर लूँगा कहीं और उस पर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और वीडियोस के लिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लेके आता रहता हूँ। सो गाइज देखिए, इलेवेंथ और ट्वेल्थ, जैसे आपको पता है अब तो ग्रेडिंग सिस्टम है। पहले तो जैसे मैं अपने टाइम की बात करूँ तो उसमें क्या था, परसेंटेज आती थी, मार्क्स आते थे, अब ग्रेड आते हैं उसके बेस पे आपकी CGPA कैलकुलेट होती है। अब कितनी अच्छी रहे कितनी ख़राब रहे, अब जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करता था इलेवेंथ टेंथ, तो मेरी जो परसेंटेज थी टेंथ में वो थी सिक्सटी फोर पॉइंट एट, मतलब सिक्सटी से अबव थी। काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क करता था बट परसेंटेज इतनी ही आई थी। उसके बाद अगर ट्वेल्थ की बात करें तो परसेंटेज थी मेरी सिक्सटी के आसपास थी, मतलब सिक्सटी पॉइंट समथिंग थी, एग्जैक्ट मुझे पॉइंट वाला याद नहीं है। तो यहाँ पे क्या हुआ, अब सिक्सटी एकदम बॉर्डर पे। तो बहुत सारी कंपनीज़ में क्या होता है कि अगर आपकी परसेंटेज सिक्सटी है तो आप एलिजिबल हो इंटरव्यू के लिए। ज़्यादातर कंपनी में जो बेसिक क्राइटेरिया होता है वो सिक्सटी होता है। बट प्रॉब्लम ये हुआ कि अगर वो बेस्ट टोटल, क्योंकि मेरे पास एक फिजिकल सब्जेक्ट था, अगर मैं उसको ऐड कर दूँ, कंबाइन करूँ, तो फिर डिवाइड बाई सिक्स करूँ, क्योंकि पाँच सब्जेक्ट होते हैं ट्वेल्थ में। अगर आप एडिशनल लोगे तो डिवाइड बाई सिक्स करवाएंगे, तो मेरी परसेंटेज हो रही थी फिफ्टी नाइन पॉइंट एट। अब मैंने कहा ये क्या हो गया। तो जब मैं इंटरव्यू के लिए बैठा तो एचआर ने कहा कि आपकी परसेंटेज सिक्सटी है ना? मैंने कहा हाँ, क्योंकि वो बाद में चेक करते हैं। उस टाइम आप इंटरव्यू दे दोगे, सिलेक्शन सब कुछ हो जाएगा, बट वो चेक करेंगे बाद में जब आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। तो उसके बाद मैं इंटरव्यू दिया, इंटरव्यू क्लियर हो गया, सब कुछ हो गया। और जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का टाइम आया तो वहाँ पे लाइन लगी हुई थी हमारे सभी स्टूडेंट्स की, तो एक बच्चे को बाहर कर दिया क्योंकि उसकी परसेंटेज फिफ्टी फोर पॉइंट समथिंग थी। अब वहाँ पर तो उसने सिक्सटी बोल के अपना काम कर लिया। ये अभी टेंथ ट्वेल्थ की बात हो रही है, ये B C A, M C A, B tech की बात नहीं हो रही है, खाली टेंथ और ट्वेल्थ की। इंटरव्यू दे दिया, सब कुछ हो गया। अब मैंने कहा ये क्या हो रहा है, उसकी परसेंटेज फिफ्टी फोर थी, बट बट मुझे फिर किसी ने बताया, एचआर नहीं, वहीं पे कुछ बात हो रही थी कि जिसकी बेस्ट फोर में सिक्सटी है वो इन है। मैंने कहा चलो ठीक है। तो बेसिकली मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि अगर आपकी टेंथ और ट्वेल्थ में सिक्सटी है बेस्ट फोर के अंदर, तो आप ज़्यादातर कंपनी में एलिजिबल हो इंटरव्यू देने के लिए। और आगे अगर आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई भी होता है, क्योंकि कैलकुलेट कर रहे थे वो, मेरा कैलकुलेट किया था नंबर, ये नहीं कि बस देख लिया हाँ ठीक है सिक्सटी होगी, नहीं, कैलकुलेट कर रहे थे। खास तौर पे एमएनसी में जब आप किसी सर्विस बेस्ड कंपनी में जाते हो ना, प्रोडक्ट बेस्ड की बात नहीं कर रहा, सर्विस बेस्ड कंपनी की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे क्या होता है कि वो इन सब चीज़ों पे बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं। मैं बिल्कुल समझता हूँ सर क्या मतलब है, मैं कोडिंग में अच्छा हूँ, डेवलपमेंट में अच्छा हूँ, जिस चीज़ के लिए मैं कंपनी में जा रहा हूँ, जिस जो कंपनी मेरे से काम चाहती है मैं उसमें अच्छा हूँ, फिर क्यों परसेंटेज का क्राइटेरिया। देखो अब ये नॉर्म्स बने होते हैं उनके और इसके बेस पे ही वो आगे प्रोसीड करते हैं। और यहाँ तक कि बहुत सारी कंपनीज जो कॉलेज में आती है उनका फर्स्ट राउंड ही ये होता है कि जिन बच्चों की परसेंटेज 85 है टेंथ और ट्वेल्थ में, खाली वही इंटरव्यू में बैठेंगे और बैठेंगे ही नहीं। तो हर कंपनी का जो क्राइटेरिया होता है वो अलग-अलग होता है, बट जो कॉमन क्राइटेरिया है वो 60 है। तो आपके बेस्ट फोर के अंदर वो टेंथ हो या ट्वेल्थ हो, बेस्ट फोर में, फाइव में नहीं ना सिक्स में, बेस्ट फोर आप कोई भी कर सकते हो, उसमें इंग्लिश आपका इंक्लूड रहता है। अगर आपके बेस्ट फोर में सिक्सटी हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मेरी लास्ट मुझे सब्सक्राइबर का नाम ध्यान नहीं है, उन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज किया था, मैंने उनका ये डाउट क्लियर कर दिया था और काफ़ी वो बंदा एकदम रिलैक्स हो गया, thank you so much sir, ये वो। बहुत बार स्टूडेंट्स को नहीं पता होता, मुझे भी नहीं पता था अपने टाइम पे, बट ये है कि जब हम देखते हैं, समझते हैं चीज़ें, लोगों से बात करते हैं तो चीज़ें समझ आती हैं। तो I think अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि अगर टेंथ में और ट्वेल्थ में मेरी बेस्ट फोर में सिक्सटी बन रही है तो मैं एलिजिबल हूँ कंपनीज़ के अंदर जो आने वाली हैं मेरे कॉलेज में।
हाँ आप कोई ऐसी कंपनी है जो क्राइटेरिया ही सेट कर रखा है सेवेंटी फाइव का तो उसमें आप नहीं बैठ सकते। जैसे मेरे कॉलेज में इन्फी आई थी, इन्फोसिस आई थी, तो उनका क्राइटेरिया था 65 या 70 का था, जो मेरा नहीं बन रहा था, तो मैं बैठ नहीं पाया था इन्फी में क्योंकि परसेंटेज का इशू आ गया था। तो कुछ कुछ कंपनी में बहुत ही स्ट्रिक्टली मेंशन कर देते हैं कि अगर आपका टेंथ ट्वेल्थ में इतना परसेंटेज नहीं है, चाहे आप कितने भी अच्छे हो कोडिंग में, आपका अकेडमिक कितना भी अच्छा हो। अब जैसे मैं आपको बताता हूँ, टेंथ और ट्वेल्थ की मेरी परसेंटेज आप लोगों को पता चल गई, मेरी बीसी में थी 88, एमसी में थी 89। अब यहाँ अब यहाँ पे बीसी और एमसी की बहुत अच्छी परसेंटेज है, बट टेंथ और ट्वेल्थ की परसेंटेज 60 बन रही है, बट कंपनी कहती है नहीं हमें 75 चाहिए या 70 चाहिए। आपका चाहे बी सी एम सी का कितना अच्छा भी परसेंटेज क्यों ना हो, तो यहाँ पे उनका क्राइटेरिया आ गया, तो जहाँ पे क्राइटेरिया आ गया तो वहाँ पे फिर आप नहीं बैठ पाओगे। तो इसीलिए हमेशा ट्राई करो कि अपना टेंथ और ट्वेल्थ में सिक्सटी से अबव लेके तो चलना ही है, और अगर आप ज़्यादा, मैं तो कहता हूँ 90 तक जाने की जरूरत नहीं है। तो गाइस अकॉर्डिंग टू मी 75 और 80 के अगर बीच में आपका CGPA है तो बहुत अच्छा है। 7.5 से 8.0 के बीच में आप हर कंपनी में बैठ सकते हो और कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। ट्राई करो। देखो यार, मैंने ये चीज़ देखी है बहुत बार, जैसे मैं भी अपना एग्जांपल लूँ, हार्डवर्क बहुत ज़्यादा किया था बट ठीक है आउटपुट उस तरीके से नहीं मिल पाया। हमेशा ट्राई कीजिए कि जो भी चीज़ें आपको मिल रही हैं उनको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए, और उसके बाद फिर कभी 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 ऐसा होता है कि हमें समझ आ जाता है बट हमें ये समझ नहीं आता कि उसको हम शीट में कैसे आंसर करें। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कुछ बच्चे इस चीज़ को बहुत जल्दी कैच कर लेते हैं, कुछ लेट करते हैं, कईयों को डायरेक्शन ही नहीं पता होती, अगर उनको डायरेक्शन मिल जाए तो वो भी अच्छा कर पाएँ। तो बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं। अब आपने अब बाद में हम जब कॉलेज में जाते हैं, यार उस टाइम ये था वो था, पता चल जाता पहले ही, तो इसीलिए अब जो हो गया वो हो गया, उस पर हम कुछ नहीं कर सकते। बाकी आप ग्रेजुएशन कर रहे हो या मास्टर कर रहे हो, वहाँ पे आपकी परसेंटेज 75 अगर 80 है तो काफ़ी है, 90 95 ठीक है, ले आओ, अच्छी बात है, अकेडमिक अच्छा कर लो। वो आपका जो है वो टेक्निकल है, इंटरव्यू के टाइम पे ऑलरेडी जो इंटरव्यूअर आपका लेगा उसके उससे उसके बेस पे सिलेक्शन आपका हो जाएगा। बहुत बार ऐसा होता है कि एक बच्चे की सिक्सटी परसेंट है B C M C A में, एक बच्चे की नाइन्टी परसेंट है, सिक्सटी वाला ज़्यादा उसमें स्किल सेट हैं, ज़्यादा अच्छे प्रोजेक्ट कर रखे हैं, तो उसका सिलेक्शन पहले होगा आपसे, ठीक है। बट क्राइटेरिया की जब बात आती है तो टेंथ ट्वेल्थ का पॉइंट हमेशा उठता है कि आपकी परसेंटेज सिक्सटी है या नहीं है। बेस्ट फोर में सिक्सटी बन रही है then you are eligible, otherwise not. तो ये चीज़ें अब बाद में बच्चों को लगता है यार ये क्या हो गया यार, मेरा बी सी भी अच्छा है, एम सी भी अच्छा है, बट टेंथ ट्वेल्थ की वजह से मैं नहीं बैठ पाया। तो ये फैक्टर्स भी होते हैं और उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है जिनके सिक्सटी से कम भी है। एम कैट है, अलग अलग एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाते हैं, बहुत सारी कंपनी ने टाई अप कर रखा होता है एम कैट से, ई लिटमस से, वहाँ पे अपने आप को आप रजिस्टर कर सकते हो। वहाँ पे एक टेस्ट होता है क्वांट एप्टीट्यूड मैथमेटिक्स वहाँ पे होता है, उसका आप टेस्ट देते हो और उस टेस्ट के बेस पे अब टेंथ ट्वेल्थ में आपकी नहीं बन रही है, सिक्सटी से कम है, तो उस टेस्ट के बेस पे आप फिर अप्लाई कर सकते हो, आपको कंपनी अप्रोच करेंगे, फिर आप इंटरव्यू देने जाओगे, फिर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये कुछ तरीके भी हैं, ऐसा नहीं है कि जिसकी टेंथ और ट्वेल्थ में सिक्सटी से कम है वो आगे कुछ कर ही नहीं सकता, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। तो बस ये है कि अगर आप एक परसेंटेज मेंटेन रखते हो अपनी सिक्सटी या सिक्सटी से अबव, या फिर जैसे मैंने आपको कहा कि सेवन पॉइंट फाइव से एट पॉइंट जीरो तक अगर आप रखते हो, इसके बीच में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं ये नहीं कहता नाइन्टी रखनी है यार, ठीक है। बाकी अगर आप ग्रेजुएशन की बात करें, मास्टर की बात करें, तो आपकी परसेंटेज अगर आप 80 या 85 में आते हो तो एक अच्छे स्टूडेंट की तरह आपको देखा जाता है। बाकी यार सब चीज़ें डिपेंड करती है एट द एंड इंटरव्यू के ऊपर कि आप इंटरव्यू कैसा दे रहे हो। उस टाइम पे आपने इंटरव्यू क्रैक कर दिया या नहीं किया, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप बहुत अच्छे हो, चीज़ें आपको अच्छे से पता है, बट समहाउ कभी-कभी ऐसा होता है कि उस टाइम पे क्रैक नहीं हुआ, चीज़ें आप आंसर नहीं दे पाए जिस तरीके से इंटरव्यू एक्सपेक्ट कर रहा था, और वही सिक्सटी वाले ने दे दिए जिसकी ग्रेजुएशन में मास्टर में सिक्सटी परसेंट थी, उसने अच्छे से आंसर कर दिया, वो सिलेक्ट हो गया। तो कभी-कभी दिन भी ख़राब होता है, ये चीज़ें भी मैटर कर, कर जाती हैं उस टाइम पे कि यार मैंने अच्छे से आंसर नहीं किया, मैं दे सकता था। कभी-कभी खुद का कॉन्फिडेंस लूज़ हो जाता है, फंबल हो जाते हैं हम, हेजिटेशन हो जाती है, तो ये सब चीज़ें होती हैं। बट अगर परसेंटेज की पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं है जिसकी परसेंटेज सिक्सटी से कम है, उनके लिए फिर अदर वेज हैं। और अगर आपको वो वेज जानने हो तो आप मुझे इंस्टा पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको बता दूंगा और चीज़ें क्या होती हैं। बट ये है कि आप एम कैट और ई लिटमस एक बार एक्सप्लोर कर लेना गूगल पे, आपको आइडिया हो जाएगा। बस ये है कि यस, ये एक बैरियर रहता है, कुछ कंपनीज़ के अंदर है ये चीज़ें, वो आपको बैठने ही नहीं देंगे। तो ये चीज़ मैंने देखी है, नहीं बैठने देते, चाहे आपका B C A, M C A या फिर बी टेक का अकेडमिक कितना भी अच्छा क्यों ना हो, ठीक है। आई थिंक ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो इसलिए हमेशा जो लोग अभी फर्स्ट ईयर शुरू कर रहे हैं बी टेक में या बी सी ए में, अपनी परसेंटेज को हमेशा अच्छा रखो, उसका बेनिफिट आपको मिलेगा, ठीक है। कुछ कंपनीज टेंथ ट्वेल्थ को इग्नोर करती हैं, कहती हैं आपका बी सी और एम सी में परसेंटेज अच्छा होना चाहिए, सेवन पॉइंट फाइव तक होना चाहिए आपका, तो उसमें आपको बेनिफिट मिल सकता है, ठीक है। तो इसलिए हमेशा ट्राई करो कि अगर आपकी टेंथ और ट्वेल्थ में परसेंटेज कम रह गई है या नहीं अच्छी बन पाई, तो अपना आगे जो आपका है, जैसे मेरा बहुत अच्छा था आगे बी सी एम सी में काफ़ी अच्छा परसेंटेज था, तो अगर हम ओवरऑल देखेंगे तो फिर वो एक तरीके से बैलेंस हो जाएगा। और फिर आपको क्या पता एक किसी कंपनी में आपका, जैसे कॉलेज में टीचर्स होते हैं वो बात करके आपको बिठा सकते हैं। तो ये चीज़ें मैंने देखी है, मेरे टाइम पे थी, कुछ बीटेक वाले बच्चे ऐसे बैठे थे इन्फी के अंदर, ठीक है, मेरे को नहीं बैठने दिया, एक अलग केस था, बट ऐसी चीज़ें भी होती हैं। तो इन बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। एंड आई बिलीव ये वीडियो आपको काफ़ी, आपकी अंडरस्टैंडिंग को काफ़ी अप किया होगा और कुछ चीज़ें आपको समझ आ गई होंगी कि मैं क्या आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ। गाइज ये सब चीज़ें होती है जो मैटर करती हैं, और बट ये है कि प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में ज़्यादा इन, इन चीज़ों को ध्यान नहीं दिया जाता। अगर आप प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को टारगेट कर रहे हो तो अगर आपका अकेडमिक अच्छा है तो एक आपके लिए प्लस पॉइंट है, बाकी सारी चीज़ें डिपेंड करेंगी आपके स्किल सेट के ऊपर, जो आप इंटरव्यू देने जा रहे हो उसके बेस पे आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है। बट हाँ, सर्विस बेस्ड कंपनी में थोड़ा ये चीज़ें होती हैं, ये सब इनके नॉर्म्स वगैरह बहुत ज़्यादा देखते हैं कि हाँ भाई क्राइटेरिया तभी बैठेगा वरना नहीं बैठेगा, ठीक है। आई बिलीव गाइस ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगा, काफ़ी आपकी अंडरस्टैंडिंग को आप किया होगा। बाकी अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को शेयर कर सकते हो ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उनको एक सही एडवाइस मिल जाए पहले और अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ वो आगे बढ़ सके और अपनी परसेंटेज को एक सही तरीके से मेंटेन कर सके। मैं मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और बाकी अगर आपको हमारे चैनल की वेब होस्टिंग चाहिए हो तो आप डिस्क्रिप्शन में एवरीथिंग इज गिवन, आप मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको रेस्ट डिटेल प्रोवाइड कर दूंगा और माई व्हाट्सएप नंबर। मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन ध्यान रखिए अपना, टेक केयर, बाय एंड जय हिंद।